मेरे असीइ सो हम अपने जीवन के अंदर दूवीधा में है दूवीधा शब समस्ते हूं दूवीधा CONFUSION में है समस्या को लेकर परिषान है समस्या हर एक fandi के पास है ऐसा यह ऑन पर कोई भी नहीं है जिसके पास समस्या में प्राब्लम इस everywhere हर एक विक्ति की अलग-अलग समस्या किसी को समस्या है पैसा लाओं का से किसी को समस्या है रखूं का नहीं ये भी समस्या है कोई बीमार है चंगाई मिलेगी नहीं मिलेगी छुटकारा होगा नहीं होगा दुवीधा में पड़े हुए हम कई चीजों में हम स्ट्रगल कर रहे हैं इंगलिश वर्ड है स्ट्रगल मेरे असी से उमें आपको बताना देना चाहता हूँ आप दुवीधा में पड़े रहने के लिए नहीं बुलाए गए है आपके पास एक ऐसा परमेश्वर है जिसके बास सब तालों की चावी है प्रॉब्लम क्या है धेड़ सारी चावीयां है चावीयों के गुच्छा बहुत सारा है पता नहीं चल रहा कौन सा ताला कौन सी चावी से खुलेगा इसलिए के आए लगा लगा के देख रहे हैं मालीजे मैं आपको पांसो चावीयां दे दूँ और आपको बोलों की जाए नीचे एक कमरा है उसका ताला खोल करके चावी में लगा के और ताला कोल के और मेरा फलाना सामान ला दीजे क्या होगा आप बा बावले हो जाएंगे कौन सी चावी लगाँ कर लगा के देखते रहेंगे तो साम हो जाएगी और मैं आपको आज चावी देने जा रहा हूँ मैं तो कुशिश करता हूँ हर संडे आपको एक चावी दूँ लेकिन कुछ लोग चावी ले लेते हैं कुछ लोग ताला खोल लेते हैं और उसमें प्रवेश कर जाते हैं कुछ लोग कोई बात नहीं आज हम विश्वासी जीवन में आने के बाद भी दूवीदा में है कारण क्या है कहीं न कहीं सेल्फ क्रेटेड प्रॉबलम है मैं आज सुभे आपको एक ऐसे शक्ष से मिलाऊंगा जिसकी जो सेल्फ क्रेटेड प्रॉबलम में फसा हुआ है जैसे आज मी बहुत सारे विश्वासी है जो सेल्फ क्रेटेड प्रॉबलम में फसे हुए है परमेश्वर नहीं चाहता है कि कोई भी विश्वासी स्ट्रगल करे अगर इस ट्रगल में ही रखना था तो बुलाए क्यों मैं एक बहुत फेवरेट आयदे मेरी रोमियो आठ से थीस रोमियो आठ से थीस में लिखा है पढ़ देंगा भाहि परंतु इन सब बातों में हम उसके द्वारा जिसने हमसे प्रेम किया है जैवन से भी बढ़कर हैं हम जैवन नहीं हैं हम जैवन से भी बढ़कर हैं We shall overcome हम जैपाने वाले लोग हैं काई पर अपनी समस्याओं पर हमारी जीवन की दुविदाओं और स्ट्रगल जिसमें हम होकर जा रहे हैं उसमें से जैवन पाने वाले लोग हैं यहुन्ना रजी सु समचार उसका सोल माध्याए और उसके तैटीस बद में प्रभु येश्यू मसी ने ये कहा मैंने ये बाते तुमसे इसलिए कही हैं येश्यू कहता है मैंने ये बाते चेलों से कुछ बाते करी और येश्यू कहता है मैंने ये बाते तुमसे इसलिए करी हैं कि तुम्हें मुझ में शांती मिले तुम्हें मुझ में याने येश्यू मसी में शांती मिले संसार में तुम्हें क्लेश होता है या कलेश होता है या तुम दुविदा में हो या तुम समस्या में हो पर परन्तु बोलो परन्तु बडोसी को बोलो परन्तु परेशान होने की जुरूत नहीं है समस्या है दुविदा में हो समस्याओं में हो पर आज मैं आपसे सुपह कहना चाहता हूं, परेशान होने की जुरत नहीं है। धाड़स बांदो, हिम्मत रखो, आगे बढ़ो, कुरूस का लग कर निशान। आपके पास कुरूस जो है, कुरूस जो निशान है न, वो जय का निशान है। कुरूस जो है, जय का निशान है। इश्यो मसी ने कुरूस कलवरी पर चड़ कर जय पाई है, और हमें भी जय दिलाई है। और अब जो मसी इस सुख में है, वो दंड के भागी नहीं है, परन्तु आनंद के भागी है। वो कहता है, ठाडस बांदो, मैंने संसार को जीत लिया है। मैंने संसार को कहां पर जीता। कुरूस पर, कुरूस पर शैतान क्या सोच रहा है, कुरूस पर ठोक दिया गया। कहानी, कहानी ख़दम हो गई। बहुत खुश है शैतान कुरूस पर ईशू को देखकर। और उसे यह पता नहीं है कि यहां से एक नया अध्याय शुरू होने वाला है। कही बार आपके जीवन में, कलेश और संकट और परिशानिया आपके जीवन में आती है। आपको डाडस बांदा है। आपके पास एक जै का निशान है। आपके पास कुरूस है। आपके पास जीतावा येशु मसी है। हलललुया। We are a follower of Christ। हम जैवन येशु मसी के चेले और चेली हैं। हम हारेंगे नहीं। जै तो हमारी है। इशु कहता है, मैंने संसार को जीत लिया है। तुम्हें चिंदा करने की जुरुत नहीं है। मैंने तुम्हारी बीमारी को जीत लिया है। मैंने तुम्हारे शरापों को हटा दिया है, तुम्हें परेशान होने की जुरत नहीं है मेरे अजीजों, आज सुबह में परमेश्व के वचन में से एक, जैसा मैंने बताए कि मैं आपको बताऊँगा कि एक विक्ती है जिसका जनम हुआ, वो मिलेगा आपको याकूब उत्पती की किताब 25 अदिया है, उसके 19-26 पद में वहाँ पर एक इजहाग के दो बेटे, इजहाग के दो बेटे का जनम हुआ, एक का नाम है याकूब, एक का नाम है ऐसा हूँ, ऐसा हूँ बड़ा है और याकूब छोटा है पर तु बरमेश्वर का वजन आप सब जानते हैं, मैं कहानी को इस तरीके से जल्दी से बताऊंगा, ताकि आपको समझ में आ जाए बाइबल बताती है कि जब वो गर्व में था, तभी से बरमेश्वर के दृस्टी याकूब पे थी दो जातियां उस गर्वे में पल रही थी, बाइबल बताती है और याकूब का जनम हो गया, माबाब ने उसका नाम याकूब रख दिया याकूब का अर्थ होता है अडंगे बाच, दोकई बाच, धीरे धीरे वो बड़ा हुआ, अपने भाई के साथ सबसे पहले उसने अपने भाई को धोका दिया क्या धोका दिया? अपने बड़े भाई से कहा, उसकी आवशक्ता थी, उसे भूक लगी थी और उस भूक के लिए जब उसने उससे कहा छोटे भाई से कहे मुझे भोजन दे तब उसने उस मजबूरी का फाइदा उठाया जिंदिकी में याद रखना है You are a blessed person You are a blessed family You are not blessed by any men You are blessed and chosen by God Don't take any Miss advantage From other side Faith upon God उस समय का इंतजार करो जो प्रभू ने आपको के लिए रखा है प्रभू ने अल्रेडी कह दिया था लेकिन भाई साब ने अपनी अकल से अपने भाई को एक बार के भोजन के लिए मजबूर कर दिया किसी भी मजबूर विक्ति का लाब ने उठाना ध्यान रखना मदद कर नहीं है करो पर मजबूरी का फाइदा मत उठाओ इसने मजबूरी का लाब उठाया और अपने भाई से कहा कि यदि एक टाइम का भोजन में तुझे खिलाऊंगा उसके बदले में तुझे एक चीज मुझे देनी पड़ेगी और वो क्या था पहलोटे होने का हक यह बड़ा बनना चाहता था यह पहलोटे होने का हक क्यों मागा इसने क्योंकि उन दिनों में पहलोटे को डबल मिलता था यह आशीष का भूका था आशीष पाने के लिए कोई भी काम करा लो इससे who can to cover कैसे भी करके मुझे बस आशीष चाहिए आशिष पाने के आप हगदार ऐसे ही है मैं बता दू आप पट डोंट टेक इस टाइप ओव वेस इस प्रकार के रास्तों का चुनाव मत करो अब मैं आपको बताना जा रहा हूँ मैं बता रहा हूँ मैंने बोला था ना Self-Created Problem याकूब से परमेशों नहीं कहाता तू अपने भाई के साथ ऐसा कर यह Self-Created करी इसने Problem कई बार कई परिवारों में Self-Created Problem होती नमबर दो उसके बाद जब वो बढ़ा हो गया उसके बाद उसका जब पिता बूड़ा हो गया अब उसने अपने पिता को भी नहीं छोड़ा पिता ने कहा एक बार कोई मुझे भोजन करा दो और भोजन करने के बाद मैं त्रिप्तो करके आशिरवाद दूगा और इसने वहाँ परेगी योजना बनाई क्या योजना बनाई इसके बड़े भाई को मालूम था पिता को क्या पसंद है वो विचारा जंगल गया लेकिन इधर मम्मी के साथ मिलकर इसने खिछडी पकाई कई बार माएं भी बहुत खिछडी पकाने में मदद करती ऐसी खिछडी मत पकाओ कि बच्चा हाथ से निगल जाए मैं मा को बोल रहा हूँ और मैं आपको कहना जाता हूँ मा जैसी चीज दुबारा कभी मिलेगी निया उसके साथ अन्याय मत करो उसका आदर करो इसने क्या किया अपने पिता को घर में मम्मी से रोटे बर सबजी बनवाई और भाई का रूप धारन कर गे इसके भाई की एक खुबी थी कि इसके भाई के बाल शरीर पर बाल थे रोवार पुरुष था वो ऐसा लिखा है उसके जादा बाल थे और पिता आखे दुनली होने की वज़े से केवल टच करके ही पैचान पाता था और ये भोजन ले करके और वस्तर धारन करके आशिश भाने के लिए अपने पिता के पास गया पिता को डौट हुआ लेकिन फिर भी ये पिता को इसने सेट कर लिया और सारा आशिरवाद बटूर लिया बाद में जब इसका बड़ा भाई उसके पास पहुँचा तब उसने कहा बेटा आशिरवाद तो मैंने तुझे दे दिया नहीं बोले पापा मैं तो खाना ही लेके अब आया हूँ तब इजहाग समझ गया यह चुटका जो है चूना लगा गया और ऐसा हो के लिए कोई भी आशिष जो भी बची कुछी उसके दिल में थी वो उसने उसको दे दी सही तरीके से अगर आप आशिष पाना चाहते हो तो गलत तरीकों का इस्तमाल बद करो क्योंकि अगर गलत रीती से काम करोगे गलत रीती से उपर जाने की चुकर में रहोगे तो याद रखना वो आपके लिए दुखदाई होगा आपके लिए सरदर्द होगा आपके लिए दूवीदा में पढ़ा जाओगे आप जब ये बात मालूम पड़ी ऐसाओ को ऐसाओ को गुस्सा आया और इससे पहले कि ऐसाओ मारने के लिए आये ममी ने याकूब को लाबान के घर अपने मामा के घर भेज दिया और मामा के घर जाने से पहले ध्यान से सुनियेगा उसको कुछ सलाएं भी थी याकूब से कहा कि तू किसी से भी शादी कर लेना मामा की लड़की से शादी कर लेना पर कनानी लड़की से शादी मत करना ये शिक्षा दोनों के लिए थी और ये मामा के घर गया और मैं आगे चलता जल्दी से आगे बढ़ूँगा साथ साल लिया के लिए साथ साल राहिल के लिए और छै साल भेड बक्रियों के लिए क्या करनी पड़ी गुलामी करनी पड़ी जब बीस साल की गुलामी हो गई उसके बाद परमेश्वर की आवाज याकूब को फिर आई और याकूब से परमेश्वर ने कहा जर आप पढ़ेंगे इस वचन को उत्पति की किताब 31 अध्यायत 3 पद मैंने ये सारी कहानी आपको शॉट में करके बता दी लेकिन अब मैं आपसे आपको आगे ले जाना चाहता हूँ मैं आपको आपकी दुवीदा पर जय दिला आने के लिए आज ये बाते कर रहा हूं आज के बाद आपके जिवन में दुवीदा नहीं रहेगी आज के बाद आप समस्याओं में घिरेवे नहीं रहेंगे पडोसी को बोलो आज आपके लिए बहुत अच्छा दिन है हललुया मैं वाके ही बोल रहा हूं आपको मैं वाके ही बोल रहा हूं आपको आज आपकी समस्या का आखरी दिन है आज आपकी बीमारी का आखरी दिन है आज आपके कर्च में रहने का आखरी दिन है आज आपके बंदन में रहने का आखरी दिन है आज आपके जीवन में फरीवर्दन आराते है हललुया तो क्या हुआ भाई ये 20 साल से क्या कर रहा है गुलामी कर रहा है इधर लाबान का भी चरितरगर आप देखें तो लाबान जो है इसके साथ धोका ही धोका, धोका ही धोका पहले बिचारा गया कि मेरे को राहिल पसंद है तेरी छुटकी लड़की मेरे को पसंद है तो मामा ने बोला अरे इसमें कौन सी बड़ी बात है बांजे कला जाना सहरा बांद के बिचारा सहरा बांद के गया एक लड़की हैंड ओवर कर दी गोंगट में थी घर ले आया बड़ी खुशी के साथ अंदर राहे ले पर गोंगट उठाया तो पता चला लिया और वो भी बजारवन अरे मामा ये क्या किया आपने क्या हुआ बिटा अरे बोले मामा मैंने तो छुटकी पसंद करी थी आपने बड़की पकड़ा दी बोले छुटकी भी चाहिए हैं बोले हाँ तो बोले एक बार और सहरा बांद के आजा छुटकी भी दे दूँगा लेकिन उसके लिए 14 साल की गुलामी और 6 साल वो गुलाम दिखे ये ब्लेसिंग पाने के लिए गुलामी करने की जुरूत नहीं है ब्लेसिंग परमेश्वर की और से हमारे लिए अपने आप है औरत पाने के लिए गुलामी करेंगे हम औरत पाने के लिए गुलामी गुलामी क्यों करेंगे? और और तो गिफ्ट है Bible में लिखा है औरत अमारे ले क्या है? हमारी जो पत्नी है वो हमारे ले सबसे बेस्ट गिफ्ट है तो वो गिफ्ट पाने के लिए अमें गुलामी करने की जुरूद नहीं जैसा याकूब ने की अब ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं ये याकूब ने self-create की है अब परमेश्वर ने 20 साल के बाद, गुलामी के बाद फिर परमेश्वर ने सुधी ली और परमेश्वर आज आपकी भी सुधी लेने जा रहा है जब परमेश्वर आता है सुधी लेता है तो कुछ बोलता है अब पढ़ेंगे इस बचन को तब यहवा परमेश्वर ने याकूब से कहा देखिए जिस पर परमेश्वर की द्रिस्थी है वो कहीं भी निकल ले परमेश्वर उसके पीछे-पीछे चलता रहे हो कुछ लोग सेवकाई से बागते हैं कुछ लोग कई भी भागो बेटा परमेश्वर पीछे पागाई ठीके न फिर क्या हुआ यहोवा ने याकूब से कहा अपने पित्रों के देश एक आग्या आई एक दिन इसके पिता के पास आग्या आई थी उत्पत्ती बारा अध्याई के अंदर अबराहम के पास एक आग्या आई थी इसके दादा के पास अबराहम का दादा यह हुआ ना अबराहम दादा यह हुआ ना याकूब का तो दादा के पास आग्या आई कि अपना फिता का घर, अपनी जनम भूमी और अपने देश को छोड़कर उस देश में चला जा जो मैं तुझे दिखा रहा हूँ. इसके बाज उल्टी आग्या ही. क्या आग्या ही? अपने पित्रों के देश अपने बाप के देश में वापस चला जा और अपनी जनम भूमी पर वापस लोट जा और मैं तेरे संग रहूंगा, हाललुया सिंपल आगया, साधरन से आगया आप बताईए इसमें कोई बहुत बड़ी बड़ा कुर्बानी मांगी परमेश्वन परमेश्वन इसे वापस अपने फित्रों के घर अपने भागदादों के घर जाने के लिए क्या कर रहा है, एक आगया दे रहा है बहुत सुन्दर आगया यहां पर याकूब के पास आ गई लेकिन जैसे ही यह आगया आई इसकी दुवीधा चालू हो गई यह दुवीधा में पढ़ गया एक तरफ परमेश्वर की आगया है दूसरी तरफ भाई तलवार लेकर ख़ड़ा हुआ है हलो प्रेम भाई दोड़ा साथ देना एक तरफ परमेश्वर की आगया है कि अपने पिता के घर को वापस लोट जा अपने पित्रों के घर वापस चला जा तू गुलामी रकरने के लिए नहीं बनाया गया है बहुत होगी तेरी गुलामी बीस साल तक तेरे मामा ने तुझे ठगा है ऐसी ही एक गुलामी की बू आज हमारे जीवनों में विसे भी आती है हम शैतान के गुलाम थे शैतान ने हमें जबर्दस्ति अपना गुलाम बना के रखा हुआ था पर प्रभू ने हमें आवास दी घर आजा वापस कोई आपसे बोले ने घर वापसी करो बोला घर वापसी तो ही हमारी हम तो भटक गए थे प्रभू आमें अपने घर में वापस ले आया याकूब से कहा अपने घर जा और जैसे इसने आग्या सुनी ये दुवीदा में पढ़ गया इसकी सिंदीगी में स्ट्रकल चालू हो गया पढ़ेंगे इस बात को जीवन में इसके कई स्ट्रकल थे सबसे बड़ा प्रॉब्लम लाबान था सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी इसके पस लाबान से छुठखा रापाना एक बड़ी टास्क था, एक बड़ा समस्या थी इसके जीवन में ये वक्त का इंतजार करता रहा कि किस दिन मुझे लाबान को छोड़ कर जाना है और एक समय ऐसा लाइफ में आया कि इसने अपना ये धर्शन, ये आग्या अपने परिवार में बाटी अपने दोनों पत्नी और बच्चों को लेकर उसने अपने इस आग्या को परिवार में बाटा क्या आप भी परिवार की आग्याओं को अपने परिवार में बाटते हैं 1994 में जब ये श्वमसी का मेरे साथ मेरा एंकाउंटर हुआ और मुझे कुछ आग्याएं थी प्रभू ने मैंने अपने परिवार में बाटी मैंने अपने बच्चों में बाटी मैंने अपनी माँ बाप में बाटी और अपनी पत्नी को ये बाते बताई कि आज रात इश्यमसीव में पास आये थे और उन्होंने मुझे बोला है सब कुछ छोड़ के मेरी सेवा के लिए निकल जा और ये बड़ा कठिन था परमेश्व की आग्याएं असानी से पूरी नहीं होती सामने लाबान है लाबान नहीं जाने देगा इसको ये पता है क्योंकि लाबान की बेटियां ने बार-बार मेरे साथ धोका किया है उनके विश्वास को जीत लिया और परिवार इस बात पर राजी हो गया कि आपन अपने पिता के घर चलेंगे जब आप यहोवा की आग्या पूरी करने के लिए अपने मन में विचार बनाएंगे परमेश्वार समी करन बनाएगा परमेश्वार आपके भरिवार से बात करेगा अडियल पत्री को भी सीधा गर देगा नहीं था कोई अडियल मूसा की बीवी रात को सराय में सीधा गर दिया खुद अब आप ले करागे नहीं बोलो आप बस अपने दिल में की छारक ले नाच जो आग्या आई है मुझे उसको पालन करना है मुझे उसको पूरा करना है बाकी काम परमेश्वार का है समझ में आया क्या समझ में आया तो जोड से बोलो हालेलूई पहली दुविदा पहली दूविदा याकूब की ये थी कि लाबान नहीं जाने देगा 31 अध्याए और उसका 23 बत पड़े इसलिए उसने अपने भाईयों को साथ लेकर उसका साथ दिन तक पीछा किया और गिलाद के पहाड़ी देश में उसको जा पकड़ा ये लाबान जो था ये याकूब के लिए सबसे बड़ी समिस्सा थी याकूब का पीछा करने के लिए उसने लाबान ने अपने साथ अपने और लोगों को भी ले लिया और ये पीछा करने गया इसका मतलब ये याकूब की जो सोस थी वो बिलकुल सही थी कि लावान मेरे लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम है उसके बात पढ़ेंगे 29 पत तुम लोगों की हानी करने की शक्ति मेरे हाथ में तो है लेकिन देखिए परमेश्वर ने हैंडल किया पड़ोसी को बोलिए परमेश्वर ने हैंडल किया जब आप युस यात्रा पे निकल प परमेश्वर उतर के आया था है कौने तू वो मेरा है लावान जाकर याकूब को बोलता है तेरी हानी करने की शक्ति मेरे अंदर है तुझे मैं चाहूं तो गुराम बनाके वापस ले जा सकता हूं लेकिन रात को तेरे बाप का परमेश्वर आया था तेरे दाधा का जाहे है जब आप आग्या पालन शुरू करेंगे आप परमेश्वर के लोग बन जाएंगे परमेश्वर आपके फेवर में खड़ा हो जाएगा दुनिया की कोई ताकत आपका सामना नहीं कर पाएगी क्योंकि यहाओ आपके लिए खड़ा होगा कितने लोग बात को समझ रहे हैं हललुया उससे कहा इस अगली आएद को पढ़ेंगे 31 बत को याकूब ने लाबान को उत्तर दिया मैं यह सोचकर डर गया था कि कहीं तु अपने बेटियों को मुझसे छीन ना ले मैं इसलिए डर गया था कि कहीं मेरी पतनिया मुझे ना छोड़ दे इसके अंदर और भी डर था, 40 पत पढ़िए मेरी तो यह दशा थी कि दिन को तो घाम और राद को घाम गुलामी में जो समय बिताया ना उसना उसका बयान कर रहा हुँ वो कह रहा है दिन को तो धाम और रात को पाला मुझे खा गया तेरे जानवरों की देख भाल करते करते मैं अद्मरा हो गया शैदान हमेशा आपको अद्मरा करेगा प्रभी येश्वमसी आपको जीवन देगा बहुतायत का जीवन देगा चोर चोरी करने घात करने नाश करने आदा है पर दू येश्वमसी ने कहा मैं इसलिए हूँ कि तो मैं खुशियों का जीवन दू और बहुत आयत का जीवन दू अगर आपको बहुत आयत का जीवन चाहिए खुशियों का जीवन चाहिए आनंद का जीवन चाहिए आजाईए आज उसके पास खुशियां आपका अंतजार कर रही है कुछ अच्छी चीज़ें आपका अंतजार कर रही है are you ready for that ये कहता है दिन को दिन को धाम और रात का पाला मुझे क्या कर गया खा गया और मेरी नींद और नींद मेरी आँखों से भाग जाती थी नींद मेरी आँखों से क्या हो जाती थी भाग जाती थी याने रात को भी चैन नहीं दिन में नीद नहीं, रात को भी नीद नहीं, खुश नहीं, इस प्रकार की दुविधा में ये चल रहा था, एक और दुविधा उसके जीवन में थी, पत्नी जातो रही है साथ क्योंकि पती जा रहा है, पर पत्नी का विश्वास, पत्नी ओं नहीं, पत्नी का विश्वास, अ लाबान ने ऐसा कहा तुम अपने पिता के घर का बिलाशियों करके जाना चाहते हो अच्छा है तुम जाओ परन्तु एक प्रॉब्लम है प्रॉब्लम क्या थी लाबान ने कहा मेरे ग्रह देवता देखे जाओ याकूब ने बड़े डंके की चोट कहा तेरे कोई भी ग्रह देवता हम नहीं लेकर आ है लेकिन पत्नी क्या गुल खिलारी है अंदर ही अंदर कभी-कभी पती खुला खिलाता है गुल बाहर रास्था तो पकड़ लिया है लेकिन पत्नी का एटिट्यूट पत्नी का वहवार चाल-चलन पत्नी की आस्था राहिल की आस्था अभी भी बाल देवता उपर है एक समयाना चाहिए हमारे जीवन में कि उन से हमारी आस्था हटकर जीवते पर मेश्वर पर आजाने जाए है अग्या प्रॉब्लम में ये भी एक प्रॉब्लम है उसके बाद अपन थोड़ा सा और आगे चलते हैं उसके बाद हम पढ़ेंगे एक और जीवन में सबसे बड़ा जो डर था वो बत्तीस के तीन से आठ में लिखा हुआ है उत्त्ती बत्तीस का तीन से आठ तब याकूब ने सेईर देश में तब याकूब उस यात्रा के दोरान यात्रा तो कर रहा है जैसे आप लोग आत्मिक जीवन में आत्मिक जीवन की यात्रा तो कर रहे हैं लेकिन हैं अभी भी अंदर दूवीदा में दूवीदा अभी भी है कई लोगों को तो अभी भी यह लगता है कि कई ऐसा तो नहीं अपने ये शुमसी के बीच आगे गलती कर दी पड़ी ये भी दुवीदा है कई लोग तो बोलते हैं कि चालो पाचा चालो पड़े आप दुवीदा में हैं कब चब आपके जीवन में थोड़ा सा कोई संकट परीचानिया आ जाती है आप बोलते हैं ये शुमसी तु जिन्दा तो है न कि मांगा हम कि मर्योड है काम को निक रहे हम अभी भी दुवीदा में इस यात्रा के दौरान है लेकिन दुवीदा क्या है अब दुवीदा नंबर तीन कि सबसे बड़ी दुवीदा है उसका भाई जाओंगा मारा जाओंगा जाओंगा तलवार ऐसाओं की तलवार ऐसाओ जो मेरा भाई है तलवार लेकर मुझे मारने आ रहा है पढ़ना बेड़ा अर्थार्त एदोम देश में एदोम देश में अपने भाई एसाओं के पास अपने आगे दूत भेज दिये उसने अपने आगे एक दूतों को भेज दिया जानकारी हासल करने के लिए कि भाईया का गुस्सा ठंडा हुआ के नहीं भाईया का एटिट्यूड मेरे प्रती क्या है जानकारी करने के लिए जासुशी करने के लिए कुछ लोगों को आगे उसने भेज दिया चली आगे पड़ी और उसने उन्हें यह आग्या दी मेरे प्रभू एसाओं से यह कहना क्या बूल रहा है उसको क्या शब्द इस्तमाल किया उसने अपने बड़े भाई के लिए प्रभू शब्द इस्तमाल किया चली आगे पड़ी तेरा दास याकुब तुझसे यह कहता है कि मैं लाबान के यहां परदेशी होकर अब तक रहा मैं लाबान के यहां मैंने 20 साल गुजारे वो 20 साल की जो सजा मुझे मिली मैं अपने मा से दूर रहा अपने बाप से दूर रहा अपने घर परिवार से दूर रहा वो किसी जेल से कम नहीं है वो किसी सजा से कम नहीं है जो मैंने भुकती है दिन को धाम और रात को चैन सब हराम जा कर उसे बताओ कि तेरे प्रती जो गल्ती मैंने की है उसकी सजा मैंने ये पाई है मैं 20 साल कभी सोया नहीं मेरी नीद हराम हो गई आशिश पाने के लिए गलत तरीकों का इस्तमाल करोगे आपका दिन का नीद रात का चैन सब हराम हो जाएगा बेचैन हो जाओगे जैसे याकूब हो गया उसके बाद क्या हुआ पड़ो और मेरे पास गाए बैल मेरे पास गाए बैल गधे बेड़ बक्रिया दुनिया में इसने बहुत दौलत कमाई प्यारो आप बताएए याकूब ने दौलत कमाई बीवी बच्चे हुए कोई कमी नी थी पर दिन में चैन दुवीदा अभी भी क्या थी सर के उपर थी डर डर का आत्मा उसके जीवन में था क्या डर था मेरा भाई ऐसा हो मुझे मार देगा एक आग्या आई है पिता के पास से परमेश्यों के पास से उठ अपने पितर अपने बाप दादों के घर जा लेकिन इसको पता है कि मैं जाओंगा तो क्या होगा मर जाओंगा मैं आप से यहां पर एक संदेश आपको देना चाहता हूं आग्या अगर आई है प्रभू की तो उसे पालन करते रहो बाकी सब परमेश्यों निप्टेगा दुवीदा में हैं और उसके बाद क्या हुआ पड़ो और दास दासियां है और मैंने अपने प्रभू के पास इसलिए संदेश भेजा है कि तेरे अनुग्रे की दृष्टी मुझ पर हो वे दूत याकुब के पास लोट के कहने लगे हम तेरे भाई एसाव के पास गए थे और वह भी तुझसे भेट करने को चार सो पुरुष संग लिये हुए चला आता है बस पॉजिटिव है नेगेटिव है यह नहीं पता चला चार सो लोगों की फॉज लेकर भाई से मिलने आने की क्या चुरुत थी डैनियल भाई तो प्राब्लम है कुछ दूवीदा घटने के बजाए हलो हलो चार सो लोगों को लेकर आ रहा है अब तो हावा खतम हलत खराब हो गई हो गई उसकी आप सोचिए अकेला वो मिलने आ रहा हो था तो याकुब बोलता मैं निवट लूगा लेकिन चार सो लोगों के साथ और चार सो लोग वैसे ही नहीं आ रहे होंगे ऐसाओ के साथ ही है पूरी तयारी के साथ आ रहे होंगे दुवीदा और दिल की धक्तक और दुष बना रहे है दुवीदा बोलो स्ट्रगल प्रॉब्लम समस्या बड़ेगी चार सो लोग आ रहे है चार नहीं 400 पीपल आ रहे हैं चली आगे पड़ी क्या लिखा है तब याकुब बहुत डर गया तब याकुब और डर का बात ही है पास्टर मेरे साथ दे रहे हो बात का ही किया ये डर किया और गया और उसके बाद और संकट में पड़ा दूसरा नमबर क्या लिखा है वो अब स्ट्रकल में आ गया और ज़्यादा स्ट्रकल बढ़गिया इस गया अब क्या करूँ अब क्या होगा अंदर एक ही डर सता रहा है मेरा भाई मुझे मार डालेगा क्यों मार ड़ले का मालू मैं क्योंकि गलत काम करा मेरे अपने भाई के साथ अच्छा वेवार नहीं किया मैंने अपने भिता के साथ अच्छा वेवार नहीं किया गलती तो है मेरी प्रभू पर अभी संकट में पढ़ा हुआ और यह सोचकर अपने साथियों के और भेड़ बक्रियों के और गाए बैलों और उंटों के भी अलग-अलग दो दल कर दिये अब इसने दिमाग लगाया प्रभू से पूछाओगा प्रभू मैं क्या करूं मैं दुवीदा में हूँ बाइबल में लिखा है आगे जाकर कि प्रभू ने इसको ये सला दी दो दल बना ले जिन्दगी में एक बाद ध्यान रखना जब परमेश्वर आपको आपका फेवर करेगा तो आपको सला भी देगा यात्रा में इसने पर बारा पद में अगर हम पढ़ते हैं इसका बारा पद पढ़ना उत्पती बाई 32 का बारा तुने तो कहा है कि मैं निश्चे तीरी भलाई करूंगा ये परमेश्वर को उसका बाइदा याद दिला रहा है परमेश्वर तूने ही तो कह था पित्तरों के को समुंदर के बालों किलकों के समान बहुत कर दूगा जो बहतायत की मारे गिने नहीं जा सकते हाजी आगे बढ़ो आगे बढ़ो उसने उस दिन रात वहीं बिताई और जो कुछ उसके पास था उसमें से अपने भाई एसाव की भेट यहां परमेश्वर उसे उपाये बता र दल को दो भागों में बाढ़ते हैं मेरे पास समय का भाव है यह पूरा एक ऐसा सेमिनार का विशे है जिस पर पूरा दिन बात करी जा सकती है यहां लिखावाय उस दिन रात वहीं बिताई और अपने भाई एसाव की भेट के लिए चाट कर उनको निकाला अलग किया जिद को कि मित्र बना देती है अब आप सौरी का कार्ड क्यों लेके जाते हैं सौरी का कार्ड सौरी का गुलधस्ता ले जाते नि ले जाते हैं इसने भी सौरी का कार्ड और कुछ बेट बुल्दस्ते बगरा तयार करें ताकि उन सुवी दुवीधा पर जैब आए और यहां लिखाया है ऐसा उसे बेट करने के लिए वो निकला अब यहां पर मैं आपको एक बात बताता चाहता हूँ जब ओ दुवीधा में था उस यात्रा के दौरान उसने परमेश्वर को पुकारा सबसे बड़ी बात हैं आप अपनी दुवीधा में अपनी समस्या के अंदर जब हैं स्ट्रगल कर रही आपकी लाइफ तो आपको किसी और को पुकारने की जुरूत नहीं है आपको परमेश्वर को पुकारना है वेर अर्यू गॉट कहा हो परमेश्वर आप वाई यू अर नोट कमिंग आपने तो कहा दा चल मैं तो अच्छा खासा मांजीवन जी रह था मैं जैसा भी था ठीक था गुलाम था ठीक था मैं आपकी आग्या का पालन करके जा रहा हूं आप समस्या है मेरे जीवन को गेर रही है आपके पास एक ही उपाय है उस समस्या के दौरान हियाओ बांद कर अपने खुदा को पुकारो अपने खुदा को बुकारो और आपका खुदा उतर के आएगा और आपको सला देगा आपको बचने का उपाई बताएगा आपको तौर तरीके बताएगा अब उसके बाद हम देखते हैं कि उत्पती 32 का 13 से 21 तक बढ़े 13 से 21 उसने उस दिन रात वहीं बिताई और जो कुछ उसके पास था उसमें से अपने भाई एसाव के भेट के लिए छाट छाट कर निकाला अर्थार 200 बक्रियां और 20 बक्रे और 200 भेडें और 20 मेडें और बच्चों समेत दूद देने वाली 30 उपनिया और 40 गाएं और 10 बेल और 20 गदियां और उनके 10 बच्चे इनको उसने जुंड जुंड करके अपने दासों को सौप कर उनसे कहा मेरे आगे बढ़ जाओ और जुंडों के बीच बीच में अंतर रखो जुंडों के बीच में अंतर रखो ताकि एक जुंड मारा जाए तो कोई बात नहीं कम सकम दूसरा तो बच्चा है आगे पिर उसने अगले जुंड के रखवाले को यह आग्या दी जब मेरा भाई एसाव तुझ से मिले जब मेरा भाई आगे वाले से मिले और पूछने लगे तो किसका दास है और कहां को जाता है और यह जो तेरे आगे आगे है यह किसके हैं तब कहना यह तेरे दास याकुब के हैं यह तेरे दास अपने आपको क्या बनाया चोटा बनाया Humble yourself नमर और दीन बनो समस्य जाएगी अकडवाजों के लिए कुछ नहीं होगा आप मेरे को किती भी गाली बोलो आपकी समस्य बढ़ेगी कितना भी मुझे अंशन बोलो आप सोच रहों मैं समीकरन ठीक कर दूगा समीकरन ठीक नहीं कर रहें आप समीकरन बिगाड रहें अपने घर का अपने जीवन का करो और करो Allowed है मेरी तरफ से क्योंकि मैं तो जिस दिन सेवा में आया था उस दिन सर पे कफन बांद के आया था उस दिन से सर पे कफन बंदा हुआ आज तक मुझे कोई फरक ने बढ़ता है मुझे कितनी गालियां देनी है मुझे कितना भला बुरा आपको बोलना है जो कुछ आपको बोलना है बोलिए पर एक बात ध्यान रखना मुझे बोलने से स्ट्रगल कमनी होगा स्ट्रगल बढ़ेगा लेकिन जिस दिन नमर और दीन बनकर अपने स्ट्रगल को खतम करना चाहते हो नमर और दीन बनकर के प्रभू के पास चले जाना स्ट्रगल खतम होने के कगार पर खड़ा हो यह चोटा बन गया आगे पढ़ दो 21 तक जाना है हे मेरे प्रभू एसाव आज थोड़ा सा समय जादा हो जाएगा लेकिन सुनो आप यह भेट के लिए तेरे पास भेजे गए हैं और वह आप भी हमारे पीछे पीछे आ रहा है और उसने दूसरे और तीसरे रखवालों को भी वरन उन सब को जो जुन्डों के पीछे पीछे थे ऐसी ही आग्या दी कि जब एसाव तुमको मिले तब इसी प्रकार उससे कहना और यह भी कहना तिरा दास याकुब हमारे पीछे पीछे आ रहा है यह भी बता देना मैं वो याकुब भी आ रहा है क्योंकि उसने यह सोचा कि यह भेट जो मेरे आगे आगे जाती है शांत करती है भेटे सौरी का कार्ड अगले का गुस्सा समाफ्थ कर देता है आगे हो सकता है वह मुझसे प्रसन हो जाए इसलिए वह भेट याकुब से पहले पार उतर गई और वह आप उस रात को छावनी में रहा 22 पत अब सुनना ध्यान से अब जो विशय है मेरा अब सुरू होता है पढ़ो उसी रात वह उठा और अपनी दोनों स्त्रियों और दोनों दासियों और ग्यारह लड़कों को क्या कर दिया या बोक नदी के उस पार उतर दिया पूरी फैमिली कहा है उसने जो आशिशे पाई वो कहा है सुनो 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 ध्यान से कही बार आप आशिशों में इतने मश्गूल हो जाते हो कि उन आशिशों में इतना उलज जाते हो लेकिन आज रात याकूब ने अपने जीवन से अपने परिवार को और उन तमाम संसारिक आशिशों को अपने जीवन से जैसे ही वो उतरे और अलग हुए रात में परमेश्वर का दूत उससे बाते करने आ गया अगर आप अपनी दूवीधा पर जैपाना चाहते हो यह ही से फॉर्मूला शुरू होता है कुछ समय के लिए अपनी आशिशों को ताक में रखो अपने परिवार को थोड़ा सा अलग करो और अपनी समस्या समेथ खुदा के पास जाओ जैसे मैं बता रहा हूँ मेरे को लगता है कई समय से परमेश्वर इससे और बात करना चाहता था लेकिन परमेश्वर बात करने जब भी आता साथ में लिया साथ में राहिल साथ में गयाई बैलों का जुंड और चरवाही और परमेश्वर इससे बात नहीं कर पा रहा था लेकिन आज रात आज रात खुदा को मौका मिल गया क्या आपने कभी खुदा के साथ अकेले में समय बिता है क्या आपने कभी खुदा के साथ अकेले में समय बिता है क्या आपने कभी खुदा से अकेले में बात की क्यों मेरे जीवन में ये स्ट्रगल चल रहा है क्यों मेरे घर के अंदर ये सब कुछ चल रहा है क्यों मेरे जीवन में बरबादी चल रही है क्यों मेरे परिवाद टूट रहा है क्यों मेरे पत्नी और मेरा भती बरबाद हो रहा है मेरे बच्चे बरमाद हो रहें क्या इन सबस्याओं को लेकर अकेले में कभी खुदा के पास गया हो आप अपनी बुद्धी से सब चीजों को ठीक करने में लगे हुए हो कुछ ठीक नहीं हुआ रहा याकुब के जीवन में पर आज रात जब अकेले में खुदा के साथ मुलाकात हो रही है आज रात इसकी दुवीदा का आखरी रात मैं एक दिन बहुत परिशान था मैं अपने परिवार को बीना बताए एक प्रोठी कोठी में चला गया मैंने खुदा से युद्ध किया क्या खुदा मैं इसलिए बुलाया गया कि मैं दुखवा हूँ मैं एक दिन बहुत ज़्यादा परिशानी में था मैं फाइनेंशल कंडीशन खराब होने की वज़े से मैं उसमें से होकर गुजर रहा था सेवा में आ चुका था सेवा कर रहा था लोग थे मेरे पास पर मेरा अर्थिक बंदन नहीं तूट रहा था मैंने का खुदा क्या मुझे तुने इसलिए बुला है कि मैं जीवन भर स्ट्रगल करूं अगर यही मसियत है यही प्रभु की सेवा है तो मुझे नहीं करने तेरी सेवा तो कि जिस परमेश्वर के पीछे मैं आया हूँ वो सम्रद्धी का परमेश्वर है आशिशो का दाता है और मैं आपको बताना चाहता हूँ उस उस दिन में वो डिन का समय था, रात नहीं थी, दिन का समय था और उस दिन मेरा परमेश्वर ने मुझ से कहा जा तेरे आर्थिक बंदन तूट गए मैने विश्वास से उसको ले लिया अपने जीवन में और उसके बाद मुझे परमेश्वर ने यू से यू वाला बना दिया, देने वाला बना दिया, अब याँ से आशा छोड़ दे, मैं हूना, मुझे जिन्दगी में कभी, किसी भली वस्तू की घटी नी होई, ये मेरे पिता का आशिरवाद है मेरे उपर, मेरे पापा ने बोला था, तुझे कभी किसी भली वस्तू की घटी नी होगी, मैंने बोल दिया, तथास तू आमीन, मेरे परमेशों ने मेरा बंदन तोड़ा, क्योंकि मैं अपने स्ट्रगल के लिए जिस से मैं स्ट्रगल कर रहा था अकेला खुदा के पास गया क्या कभी आपने खुदा के साथ अकेले समय विताए क्या दिल की बात खोल कर कही है खुदा मैं परिशान हूं मेरा सीना खोल के दिखा देख इतिनी सारी परिशानिया मेरे लाइप में चल रही है क्या इसलिए बुलाया गया हूं क्या तून समी करन ठीक नहीं कर सकता है याकूब के पास जब घाट पे से वो उतर गया है सब जने और याकूब अकेला रह गया तो आगे पढ़ना बेटे और उसने उन्हें उस नदी के पार उतार दिया वरन अपना सब कुछ पार उतार दिया अपना सब कुछ पार उतार के अपना सब कुछ अलग करके अपने स्ट्रगल के लिए परमेश्वर के साथ समय बिताया आज बहुत सारे परिवार struggle कर रहे है और मैं आपको बताना चाहता हूँ दुनिया के सामने अपना struggle बताने से अच्छा है एक दिन बंद को उठी करके खुदा के सामने अपना struggle बता दो और जैसे ही आप कुंडी लगाएंगे न परमेश और उतर के आएगा कहा उस रूम में वहाँ अल्रेडी होगा वो और आप उससे बाते करना शुरू करें और याकूब ने ऐसा किया पड़ो क्या करा और याकूब आप अकेला रह गया याकूब अकेला रह गया तब कोई पुरुष आकर पौफ अटने तक तो कोई आया बोलो कोई आया वो कोई और नहीं खुदा का दास था खुदा की बेर तरफ से भेजा वह एक सवक दूद था एक दूद था और दूद से इसने क्या बोला पड़ो कोई पुरुष आकर पौफटने तक उससे मल्यूद करता रहा मल्यूद करता रहा मल्यूद का क्या मतलब होता है मालूमे गुथन गुथा हो गया याकूब उसको जाने नहीं देना चाहता है सुलतूत बोलता है पौफटने लगी है मैं जो जाने दे राब बहुत भीद गई है बाते खतम हो चुकी है अब मैं जाना चाहता हूँ इसने क्या कहा मालू मैं जब उसने लेखा जब तक मेरा इस ट्रगल खतम नहीं होगा मैं तुझा छोडूँगा नहीं वो मल्यूत क्यों कर रहा था याकुम आशिरवाद blessing उस blessing में क्या था मालू मैं समस्या का अंत if God will bless you all the problems will go सब समस्या जाएगी एक भी नहीं बचेगी क्या आप मेरे साथ है वाह लिकावा है he fight with God पर वो fight क्यों कर रहा था क्या विशे था दुवीदा क्या थी दुवीदा ये थी कि मेरा भाई मेरा दुश्मन है माडा लेगा और तेरी आग्या पालन करना भी मेरे लिए ज़रूरी है और Bible का परमेशर कहता है उसने कहा जब तक मैं तुझे जाने नहीं दूँगा जब तक तु मुझे विजय भव नहीं बूले क्या क्या कभी आपने खुदा के साथ ऐसा ऐसा बात्चित किया है समस्य आपके पास है ना अरे बोलो है ना तो इधर दूआ करा लो जलंदर में जाके दूआ करा लो चंडिगड में जाके दूआ करा लो ये दूआ कराना बंद करके दूआ करो कहीं चले जाओ दूआ कराने के लिए जब तक खुद दुआ नहीं करोगे कुछ होने वाला नहीं है अब आप हमारे पास आओगे दुआ करो तो करते हैं हम तो और प्रभु कभी हमारी भी सुनके करी देता है काम लोगों के और करता है और करेगा लेकिन इस ट्रगल अगर आपके जीवन में है तो एक ही फॉर्मूला है बंद करो कमरा और बोलो खुदा मेरे पती का उधार कहा है जब तक मेरे पती का उधार नहीं होगा मैं रोज तुझे तंग करूंगी और तुझे लेके रहूंगी मेरे बच्चों को उधार कहा है प्रभू दे और आपको पता है सवकदूद ने क्या बोला मा लिखा है वो मल्यूद करके प्रबल हुआ काई पे प्रबल हुआ अपनी दूविधा पर अपनी समस्या पर कैसे प्रबल हुआ मालूम है उस दूद ने पूचा तेरे नाम क्या है उसने कहा मेरा नाम याकूब है याकूब का मतलब होता है धोके बाच परमेश्वर के दूद ने उससे कहा आज से तेरे जीवन में से धोका धोके नाम की आत्मा जो है न मैं निकाल कर तुझे एक नया आत्मा दे रहा हूँ शुद्धमन वाला आत्मी बना रहा हूँ तेरा नाम आज से इस्राइल होगा शुद्धमन वाला होगा और तेरे जीवन में स्ट्रगल आज के बाद कभी नहीं रहेगा तु इस ट्रगल के लिए नहीं बुलाया गया है तु आज शिश्पाने के लिए बुलाया गया है तेरा नाम आज से इस्राइल होगा ये याकूब का जो नाम बदला ये क्या है मालूम है ये नया जनम है पुराना गया याकूब गया याकूब मर गया इस्राइल जिन्दा हो गया नय जनम के बाद नए जर्म के बाद याकूब का उस रात स्ट्रगल खत्म अगर उसका हो सकता है तो क्या केवल वो परमेश्व याकूब का ही है मेरा और आपका भी है आज आपकी दूवीदा का अंत कैसे होगा चाबी मिली चाबी मिली पडोसी को बोलो चाबी मिली चाबी मिली समझ में आया पडोसी को बूचो समझ में आया don't go anywhere shut your room and talk with God where is salvation of my husband मेरे पति का उध्धार का है प्रभू जब तक तू उध्धार के लिए हान नही बोले छोडू नही तुझे जब तक मेरे बच्चो का उध्धार तू ना बोले मैं छोडू नही तुझे जब तक मेरी समस्या का समधान नही हो मेरा कर्ज ना चुके मैं छोडूँगा नही तुझे मेरा घर ना बन जाए मैं छोडूँगा नही तुझे क्या ऐसा युद गिया है कभी जब आप ऐसा युद करेंगे तो आप उस समस्या पर जय पाएंगे वहां लिका है याकूब प्रबल हुआ किस पर वहां लिका है परमेश्वर से भी लड़कर वो उस पर प्रबल हो गया लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ हाकिकत यह है कि याकूब अपनी समस्या पर प्रबल हो गया हुआ गे नहीं उसने जय पाई और बाइबल का परमेश्वर अंत में यह कहता है मैं अंतिम दौर में जा रहा हूँ बाइबल का परमेश्वर यह कहता है कि जब किसी का चाल चलन खुदा को बसंद आता है तो वो उसके शत्रों से भी उसका मेल करा देता है हाललूया हाललूया क्या आपको मेरी बात समझ में आई है आज आपकी समस्या का आज आपकी दूवीदा का आज आपकी स्ट्रगल का आज आखरी दिन होना चाहिए समस्या को बोलो पीछे हट मैं प्रभु के आज्या पालन करने जा रहा हूं हाललुया कि आप मेरे साथ है कि आपको बाते समझ में आ रही है मेरे अजीजू 33 अध्याए 33 अध्याए उसका एक पत से आठ पत्तकम पड़े गए समस्या का अंत कैसे होता है जब खुदा किसी के चाल चलन को पसंद कर लेता है वो उसके शत्रों को भी कैसे बदलता है उनके वेवार को कैसे बदलता है उनके दुश्मनों से कैसे मेल मिलाप कराता है सुनिए याकुब ने आखे उठा कर यह देखा कि एसाव चार सो पुरुष संग लिये हुए चला आता है एसाव लेकिन अब उसके अंदर उन चार सो लोगों से डर रात की प्राथना रात का एंकाउंटर रात का बन कमरे का अलगाओ का जो समय खुदा के साथ मिताया उसने अंदर से उसको डर को भगा दिया परिसितियां बदल गई जो कल तक दुश्मन था जो कल तक मारने वाला था आज गले लगाने के लिए तैयार हो गया पढ़िए पढ़िए आगे पढ़िए तब उसने बच्चों को अलग-अलग बाट कर लिया और राहिल और दोनों दासियों को सौप दिया बच्चों को अलग-अलग कर दिया और उसके बाद और उसने सबसे आगे लड़कों समेट दासियों को उसके पीछे लड़कों समेट लिया और सबके पीछे राहिल और यूसफ को रखा और आप उन सबके आगे बढ़ा और साथ बार भूमी पर गिर के दंडवत की किसको उपरवाले को और उसके बाद और अपने भाई के पास पहुंचा किसके पास किसके पास आगे तब इसा उससे भेंट करने को दोड़ा और उसको बस रुचाओ कि एसाम को ने कल तक क्या कल तक काई के लिए खोज रहा था आज क्यों आज क्यों मिल रहे हैं आज कैसे मिल रहे हैं कि अरे कहां चला गया था तू इतने साल के लिए पागल है तू मेरे ज़ी डर के भाग गया डर नहीं के जरुद थी अरे भाईया मैंने आपका बहुत कुछ भी गाड़ा अरे छोड़ना पीछे की बात खुदा आपके शत्रों के साथ ऐसा संबंद बनाएगा आपका अलगाओ का जीवन अलग समय बिदालो खुदा के साथ आपका स्ट्रेगल खतम हो जाएगा लिखाया है ऐसा उससे भेंट करने के लिए दोड़ा कौन दोड़ा कौन दोड़ा कौन दोड़ा कौन ऐसा कौन था भाई-साब तो थे कल तक क्या था आज क्या हो गया है दूवीदा समस्या दुश्मन दोस्त बन गए है है लिखावा है और उसको हिर्दे से लगाकर गले से लिपट कर चूमा फिर वे दोनों रो पड़े वे दोनों अब आज काई क्या आसू है आज काई के आसू हैं दोनों के जीवन में खुशी के खुदा आपका मेल बिला आपके शत्रों से भी करा देगा आप वेट करो बस आपका चाल चलन ऐसा बनाओ आप अपने आपको इन आशीशों से अलगाओ रखो आशीश पाना गलत नहीं है पर आशीशों में उलग जाना और खेलना उनके साथ वो गलत है आगे पढ़ देना बेटा तब उसने आखे उठा कर स्त्रीयों और बच्चों को देखा और पूछा ये जो तेरे साथ हैं ऐसा हुने किन को देखा लिया को देखा राहिल को देखा बच्चों को देखा और ये कौन है याकुम ने कहा ये ये तेरे दास के लड़के हैं ये दास बन गया और उसके बाद जिने परमेश्वे ने अनुग्रह करके मुझको दिया है आगे आगे साथ तक पड़ो तब लड़कों समेट दासियों ने निकट आकर दंडवत किया तब लड़के भी आकर मिलने लगे और फिर लड़कों समेट लिया निकट आई और उन्होंने भी दंडवत किया अंत में यूसुफ और राहिल ने भी निकट आकर दंडवत किया साब मेल मिलाप में बदल गया दूवीदा समस्या और आगे बढ़ो तब उसने पूछा एक चीज और बोलके खतम करूँगा तब उसने पूछा तेरा ये बड़ा दल जो मुझ को मिला उसका क्या प्रयोजन है ये एक चो आगे आगे जो तुने दल भेंजा था इसका क्या मतलब है उसने कहा ये है कि मेरे प्रभू की अनुग्रे की दृष्टी मुझ पर हो आगे एसाब ने कहा हे मेरे भाई मेरे पास तो बहुत है जो कुछ तेरा है वह तेरा ही रहे एसाब ने क्या बोला मुझे तेरी भेट नहीं चाहिए मुझे तू चाहिए मैं बीस साल तक तेरे ले रोता रहा तू क्यों चला गया खुदा जब काम करता है न तो ऐसे ही करता है हल्दी लगी नफिट करी भेट भी नहीं लिए उसने अच्छा अब आगे देखो एक और आएथ आगे देखते है याकुब ने कहा नहीं नहीं यदि तेरा अनुग्रे मुझ पर हो तो मेरी भेट ग्रहन कर मेरी भेट को तू स्विकार कर ले क्योंकि मैंने तेरा दर्शन पाकर मानो परमेश्वर का दर्शन पाया है और तू मुझ से प्रसन हुआ है इसलिए यह भेट जो तुझे भेजी गई है ग्रहन कर क्योंकि परमेश्वर ने मुझ पर अनुग्रे किया है और मेरे पास बहुत है तब उसने उससे बहुत आग्रे किया तब उसने भेट को ग्रहन किया बहुत बोलने के बाद उसने भेट को स्विकार किया चली आगे फिर एसाव ने कहा फिर एसाव ने कहा हम बढ़ चले और मैं तेरे आगे आगे चलूँगा कौन बोल रहा है उड़ाओ पुतर की कहानी में क्या था बड़ा भाई क्या कर रहा है नाराजे यहां क्या है बड़ा भाई क्या कह रहा है आओ अब हम आगे की यात्रा मिल कर करेंगे लोग आपके साथ वाच्छा बादेंगे लोग आपके साथ बोलेंगे हम भी तुमारे साथ चलेंगे आज सुबह मैंने आपको अपनी आपका स्ट्रगल कैसे खतम होगा अगर आप स्ट्रगल में है तो आज आपका स्ट्रगल खतम होना है कोई तो बोले आमेन आई अपने स्थानों पर खड़े होकर कहें प्रभू मेरे जीवन में आजा